हिलो फ्रेंस आज इस वीडियो में हम लोग NDPC-CVT1 में पूझे के साइस के पार्ट 9 को कबर करने वाले हैं जो हम विचलेशन के साथ जो है इसको कबर करने वाले हैं ठीक है याद हो जाएगी ठीक है और दूस्री बात बतना चाहूंगा कि यदि आप NCRT 9 प्लस 10 का साइंस का हैंडिटे नोट्स लेना चाहते हैं तो दिये कि इस नमर पर WhatsApp करके आप ले सकते हैं इसका कुछ फी है जो आपको डिपोजिट करना होगा उसके बाद आपको जो नोट्स प्रोवाइड करा दिये जाएगा वड़ सकते हैं जहां से आपकी कॉस्चन डायेक्ट देखने को भी लेंगे जो भी लोग ले लिए वो तो आपके बीजन करिये उनके लिए यह कोँगा और जो नहीं लिए वह अभी भी ले सकते हैं तो आज का जो पहला कोश्चन है कहरा है कि प्रतिवर्स बसंत के मौसम में ओजोन चिद्र किसके उपर निर्मित होता है जो प्रेवेस एर परे होंगे बताना भाई सब 2018 गूरूप कि ऊपर निर्मीद होता है किसे ओपर होता है अंत्रक्र्यक के ऊपर जो है निर्मित होता है लो तो जो जो डिया होता है इस अब आप से पूछेगा कि और ज." Kirnais हमारे तक आने से रोकता है सूर्ज से आने वाली और जलता है और कुर्मूला घरकुर होता है और जो यह लगता है किसमें मापते हैं तो डौवसन में मापा जाता है कि तूपसं अ name मानवकरई सबसे मानव सही में सबसे लंबी हड़ी कौन सी है आप सभी को पता है सबसे लंबी हड़ी कौन सी हो जाएगी जांग की हड़ी हो जाएगी जिसको फीमर बोला जाता है ठीक है जिसको क्या बोलते हैं फीमर भी बोला जाता है जांग की हड़ी के होती है सबसे लंबी होती है मानव सह होता है ठीक है कितना होता है 20060 ही होता है और पूछा जाता है यह दूंसा नहीं क्मरे किताब पर कोंसा द्रब है ना करेक निमन्मीं से कोंसा कम्रे किताब PS मुझे अपर यह द है कंच का मरे की के तब पर देखें यहां पर एक ही देखें लाता सोा चफानु 56 किसका क्या है पारेका किसका सिनेबार होता हैं एक सोडियम को करूं तेल के हैं कि एक सब्हें दोने लगता हैं यह हसली से भी पार्रादां दोन चलिए आज का चौथा प्रस्ट है कि हमारे सरीर में प्रोटीन की कमी से कौन सा रोगता है भर भर कि कितनी बार एंटीपीसी में पूछा गया पूछने इस वार भी आया है कि निम्न में से प्रोटीन की कमी से कौन सा रोगता है देखे होता कि है ना कि कोश्चन सारे ncrt से उठाते हैं ठीक है एक्जामनर ncrt से कोश्चन लेता है क्या खरता है कि थोड़ा सा भासा चेंज करता है और सीलेबस तो बार-बार वही लिखता है कि ना क्वासी और कर रोग होता है और मेरासमस रोग भी होता है ना मेरासमस मेरासमस रोग बच्चों में होता है क्वासी और मेरासमस रोग दोनों होता है तो प्रोटीन की कमी से क्वासी और कर रोग और मेरासमस रोग दोनों हो जाएगा आपका एस्कॉर्वी होता है विटामिन से की कमीशिisha विटामिन की कमीसे कुछ सार रोगता था। अलासा बेटामिन आप होता हैution कभी आध सकॉर्टाइब कि भॉता है विटामिन डी की कमीशोगा पीॉर्चे अलगता है कि और आश्यों विटामिन विक मेरन की कमलु दो का विससे स कॉन सबोता है। प्रवाइक्रोफोन डैस रुपानतित करता है यह आप से पूछा जा रहा है यह आंत्रिक धौनी उर्जा बहुत सारे अप्चन यह सारे आप डिटेल में परेंगे तो बुक में वहां पर दिया हुआ है नोट्स में भी दिया हुआ किस में करता है मााइक्रोफोन डोनी उर्जा को घणतर करता है इतना एजी सहनवा सवाल ओम होता है सब जानते है कुलम आपका होता है विदुत आवेश का मातर क्या होता है कुलाम होता है तुछ लिए अगले पर चलते हैं अगला परस्न आपका का निवन में से क्या जैने नीमनी करनी पदार्थ आपको चुमना यह निए बायोडिग्रेडेवल इसको बलाता है बायोडिग्रेडेवल ना डी इ ऐसी हो भायो डीघ्रेड लनना उने जो सपते हैं जोशन मिटी केनके 20 शरगल करने नियुक्त वह अंदर ही नियुक्त वह जवड़ी नमीटा서 कि थोड़ा से लंबा प्रशन है कि रेक निवन में से कौन सा तत्व जह कमरे के ताप पर एक अभी लाक्षनिक गंद युक्त हरी पिली गैस के रूप में कौन सा तत्व होता है ना तो कलोडीन हो जाएगा आपका राइट अंसर क्या होगा कलोडीन होता है यह बहुत जादे जो बहुत दिन का पुराना हो जाता है ना घारी वगेर तो उससे निखलता है वहनों से निकलने वाला गास कुल से कारवन मुनोकसाइड को क्या होता है बहुत ही जहरी ला गास होता है इस से परस्वन जाएगा कि क्लोरीन किस समझाजी थे हैं तो है किससे हैं लोजन समूं का तत्तु क्या है क्लोडीन है चलिए अगला प्रश्ण है आपका कि करें कि साइकलोन थर्टी एक पार्टिकल एक्सलेटर है जिसका चिकित साइब क्या था यह किस रोग से ग्रसित व्यक्तियों की शाहिता करता है यह आप क्लोन थर्टी कैंसर से ग्रसित व्यक्तियों की शाहिदा करता है मद में इंसुलीन की कमी से होता है यह तो बताई दिया और रख्त चाप कमान के होता है 120 वट्टा 80 mmHg इससे कम होता है तो क्या बोलते है इसको कि बलड़ प्रेसर आपका जो है लो हो चुका है लेकिन 110 दस तक चलता है 10 15 तक चलता है ठीक है इस से नीचे आएगा तो पिर दिककत हो देगा आपको का कि आधुनिक आवर्थ्स impress sharing किस पर आधारी ते मिता क cordial さ i six all इस फिर्राण। सबी लोग जानते है्परमानु संख्या परणाधारी थे किस पर है इस में 9 13 विढिनिक में 11 11 तरभी कौर सांनी दिया गया इसमें आ वर्त के संहित कि तो यह इसन खेला इसमें लिकना चाहं करना साथ हैं सारी लिख सकता हो लेकिन क्या होता है और फोन पे बढ़ा बॉर्ट होदा तो तो फिर अच्छे से और भी ज्यादा चीज़ें लिखी जा सकती थी ठीक है ठीक छलिए पर जबते हैं अगला प्रस्ट में करें निवन में से कौन था हर्मोन है इसे कौन सा क्या है पादप हर्मोन है पर आपको चूज करना है कि पादफ हर्मोन कौन सा देखिए ओक्सीन यहां पर पादफ हर्मोन होता है थायरोक्सीन का संस्लेशन किसे होता है थराइट ग्लेंड से विआ खेंड लेन्ड से यह होता है ठाइड ग्लेंड से होंगी तॉपमास्ट बहुत बहुत बादभान पातर प्रस्ण सरे वोश्ig依 पॉठ इस व्याद रखें जारी कि रहा है तॉपमाव सरीख का कौन सा अंग जो है इलियम स्रेनी खंड क्या हो रहा इसको बार बार आज मानव स्रेड का कौन सा अंग जो है इलियम स्रेनी खंड रहे वाख प्रण नीचे ही कर ले तो हो ना लगता आज गुस्सा में मोवाइल मेरा मानव सरीड का कौन सांग इलियम, सरендिखंड और जगन अस्ती के मेल से बनने वाला ऑग नितम अस्ती है नि उखें लिख लीजिए इस पर आप निन उखेंगा मे find लगा यह विया वीनजी आउट500 दोपापहए ऐसे कोन सा पम हार्मोन है कि आज मोवाईल कोह से कौन सा पशू हार्मोन laufen हैं जबाए 270 गवाईले पशू हार्मन तो देंगे यहां पर अभी बताया था मैंने आपको कि साई्टोकय और मिध्रामोन ये अगर पताओ पीछे बता तरुन है बादभ हार्मों है एक ही बच्राका इंसुलीन इंसुलीन किसे निकलता है यह पह бол Const laquelle फीश्यकृष संहां करें समय व्मट मुंद्प वीटा को निकलता है कुछ च्टा सिल्सकां फालुष सद पर सुन सेटार सकते सिरह इन सुलीन हर्मोन शेचिर हें टिक है तो पासु हार्मोन कुनसा हो जाएगा इन्सुलीन हो जाएगा आपका पासु हार्मोन और अज्टा में आण Black wine इंसुलीन के गिठ टैसे कॉंध सा रोगता वोता है मधुमे रोगता जिसको डाइब्टी क्या होता है। हाइपो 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 गलाई सीमिय होता है. मैंने पपीछे विला वीडियो तक नहीं बता Pack था लेकिन आज बता दे रहा हूँ इंसुलिन की कमी से मदš में होता है लेकिन पूछ देगा कि अधिकता से इंसुलीन जब अधिक हो जाएगा तो क्या होगा तो हाइपो गलैसीमिया रोग हो जाएगा यहां पर ठीक है चलिए अगला प्रशन नियून में से क्या केवल पादप कोशिकाओं में पाया जाता है केवल पादप कोशिकाओं में जो है इन में से क्या पाया जाता है तो यह और जनतु कोशिका में भी आप यह सब आपका हो जयागा राइट लॉपक हो जएगा जो के पादप को सिगा पाईजाते हैं गॉल जी काया का खोज कौन क्या था कैमीलो गॉल जी नामक बेग्यानिक नहीं किया था ठीक माइट्रो कॉंडिया की खोज अल्टमैन ने किया था यह सब Merc.to केंड्रा की खोज रोवेर्ट ब्राऊन ने किया था क्या TTHथा, Unit 1831 का खोज रोवेर्ट ब्राऊन期 जीar का क्या है? के रहा है ठाट से लंबा प्रस्न है कि वायूस के समफर्क में आने से कुछ समय बाद चाननी के गहने काले पर जाते हैं क्यों? पहले तो यह भी पूछा गया है कि चांदी जह वाईव के संपर्क में आने से कैसा रंग हो जाता है उस पर तो काला हो जाता है तो यादी रखिये गए यह प्रस्ट में अंदर बना दिया एक और प्रस्ट तो देखे कह रहा है कि चांदी वाईव में मौझूद कारवन के यह आपका सही हो जाएगा सिल्वर सलफाइड बनाता है जिसकी काली परत चड़ जाती है यह भी आपका गलत हो जाएगा सिल्वर हैड्राइड नहीं बनाता है ठीक चांदी जो है क्या बनाता है सिल्वर सलफाइड का निर्मान करता है ठीक है तो राइट अंसर क्या हो क्या हो जाएगा हिलाइट सिंधा नमक का खणीज नाम क्या हो जाएगा हिलाइट हो जाएगा चलिए वागी का सुद्र जान लेते हैं मैंगनेटाइट का फर्मूला होता है fe3O4 मैंगनेटाइट का फर्मूला क्या होता है fe3O4 पूछ देता है कभी कभी सीडे राइट का फर्मूला भी क्या होता है feC03 का फर्मुला होता है FECO3 और हैमेटाइट को तो इसको तो जन्राली लोग जानते रहते हैं FECO3 ठीक है FECO3 है मेटाइट का FECO3 और मेगनेटाइट का FECO4 होता है ठीक चलिए अगला प्रस्ट नहीं में से कोन परियावरान संबने अगला प्रस्ट है कह रहा है कि सूर्ज और चंद्रमा द्वारा सूर्ज और चंद्रमा द्वारा गुर्तवा कर्शन के माद्यम से पिर्थिवी को एक ही दिशा में खीचने कारण क्या उत्पन होता है सूर्ज और चंद्रमा के दौरा जब एक ही दिशा में खीचा जाएगा तो क्या उत्पन होगा जाएगा तो विरिहत जोहर भाटा का उत्पन हो जाएगा ठीक है कि परकास संसिलेशन के लिए आवसके चार मूल तत्व कौन से बताने पाने कलोरोफिल पानी तो होगा यह रासायन आगया घलत होगया ठीक गराखाऊ परजी यह घरा साथ है एकर सूर्ज का चाए खांच का वर्डोरी ओगर सुर समेड़ा सब्सक्राइब में जो है अभी किर्या का समीकन लिखे देखे इसका समीकन क्या होता है समीकन होता है 6CO2 पलस 12H2O ठीक है इस पर जाब उपर से सूर्ज का परकास डालेंगे और नीचे से क्लोरोफील लेगा ठीक है क्लोरोफील में कौन सी धात हुआ थी मैंगनेश्यम होता है याद रखेगा तो यह किसका निमान करेगा गुलकोज का पलस हो जाएगा 6H2O पलस हो जाएगा आपका 602 ब्लास्ट में क्या हो जाएगा आपका ऑक्सीजन का निर्मान करेगा तो फिर से देख लिजे 6CO2 सुर्ज का परकास क्लोरोफील की उपस्तिती में 6H2O6 जिसको कहते हैं गुलकोज करने मान करेगा पलस 6H2O जलके 6N0 और और फिर ऑक्सीजन के भी 6N0 का जो है निर्मान करेगा ठीक है यह इसका समीकरन होता है चलिए अगला प्रशन है आपका कि जब ऑक्सीजन की अनुप दोसको और यॵी बहा जाता जब ऑक्सीजन की अनुप स्थिती में सोचन होगा तो उस्को ऑवाय वी इस सब्सक्न बुला जाता है दो जोस्तों हमने आपको जो है टोप 20 प्रशन करा दी हैं आपके कितने प्रस्तित में से सही हुए आप कमेंट करना ठीक है और ये वीडिय आपको कैसी लगी हो आप इस कमेंट बॉक्स में जबर बताईएगा ठीक है और जो भी लोग एंसी आर्टी का नोट्स लेना चाहते हो दिये कि उस नमर पर मैसेज करके जो है ले सकते हैं कुछ फी उसका पैमेंट करना होता है पैमेंट करके आप आसानी से अपने एकजाम में जो अच्छी तियारी कर सकते हैं साइंस के लिए ठीक है चले मिलते हैं आप सभी से अगले वीडियो में थैंक्यू समझ